दो राज्यों के चुनाव है, आप सोच रहे होंगे कि किसकी सरकार बनेगी। ये वीडियो देख लीजिए, सब कुछ साफ हो जाएगा। लेकिन इस बार सबसे इंटरेस्टिंग चुनाव यूपी में हो रहा है। यूपी में नौ सीटों पर उपचुनाव है और यूपी का जो फॉर्मूला है वो अब कम से कम शोषित वंचित समाज के जो दल हैं, अगर बीजेपी कांग्रेस को छोड़ दे तो उस फॉर्मूला को अपनाना पड़ेगा, और अगर कांग्रेस को जीतना है तो उसे भी ये फॉर्मूला अपनाना होगा। लेकिन बीजेपी ने ये फॉर्मूला लगभग अपना लिया है। क्या है वो फॉर्मूला, इस वीडियो को अंत तक देखिए और तब आपको पता चलेगा कि मैं क्यों कहता हूं कि इक्कीसवीं सदी दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यकों की सदी होगी। नमस्कार, मैं shambhu कुमार सिंह और आप देख रहे हैं National Dastak. सोचिए, देश आज़ाद हुआ, बाबा साहब ने संविधान दिया, एक वोट का अधिकार दिया। पीछे क्या हुआ, आगे क्या हुआ, उसको छोड़ दीजिए, मैं बस थोड़ा सा बताऊंगा। इस देश में जब तक कांग्रेस साठ साल तक सत्ता में रही, शुरुआत के दिनों में सारे मुख्यमंत्री, सारे गवर्नर, सारे एमएलए, एमपी जनरल कैटेगरी के बनते थे। एससी एसटी पर भी लोग अपने नौकरों को चुनाव जिताते थे। उसके बाद राजनीति में धीरे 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 एससी एसटी ओबीसी की एकजुटता बनने लगी और जगदेव बाबू ने आंदोलन शुरू किया। उसके बाद रामस्वरूप वर्मा, मैं आज़ादी के बाद की बात कह रहा हूँ, जगदेव बाबू, रामस्वरूप वर्मा और मान्यवर कांशी राम साहब एक मिरेकल की तरह, राजनीति के रसायन शास्त्री चमत्कार की तरह आए और उन्होंने डी एस फोर बनाया, उसके बाद बामसेफ बनाया और बी एस पी बनाई और पूरे देश में S C S T O B C की राजनीति खड़ी कर दी। दक्षिण में डी एम के आया, उसके बाद बिहार में कर्पू जननायक कर्पूरी ठाकुर, उसके बाद यूपी में चौधरी चरण सिंह किसान समाज के। तो इस तरह से लोग जुड़ने लगे, S C S T O B C की राजनीति शुरू हो गई। उसके बाद सोचिए आज क्या स्थिति है। अखिलेश यादव अब पीडीए मतलब पिछड़े दलित अल्पसंख्यक का नारा दे रहे हैं और अखिलेश यादव ने इस बार टिकट जो बांटा है, नौ विधानसभा के चुनाव में पांच टिकट जो है वो एससी और ओबीसी को है, चार टिकट जो है वो मुस्लिम समाज को है। सोचिए, नौ में एक भी जनरल को टिकट नहीं दिया है, जो लोग साठ साल सत्तर साल से राजनीति में अभी भी जिनका वर्चस्व है। तो ये तो है कि राजनीति में अब एससी एसटी ओबीसी का वर्चस्व बढ़ रहा है। और बीजेपी ने भी सोचिए, नौ में बीजेपी ने तीन टिकट जो है वो जनरल कैटेगरी को दिया है, छह टिकट उसके भी एससी और ओबीसी को है। तो ये एक मिरेकल हो रहा है, एक चमत्कार हो रहा है। और सोचिए, यही काम अब देश में करना पड़ेगा। नब्बे परसेंट तक एससी एसटी ओबीसी को आपको टिकट देना पड़ेगा रिजर्व सीट से भी ज़्यादा एससी एसटी को सिर्फ रिजर्व सीट पर आप टिकट नहीं दे सकते हैं, उससे ज़्यादा देना पड़ेगा क्योंकि उनकी जनसंख्या ज़्यादा है। क्योंकि उनकी जनसंख्या ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा टिकट देना पड़ेगा। धीरे धीरे पूरी राजनीति ओबीसी के आसपास आ गई है। कांग्रेस अभी भी इसको सीख नहीं रहा है और कांग्रेस के जो सवर्ण नेता है वो सीख नहीं रहे हैं। हरियाणा हो, महाराष्ट्र हो, अभी भी अगर कायदे से देखें तो सवर्ण समाज के हितों की तरफदारी करने वाला कोई दल है तो वो दल है कांग्रेस। बीजेपी जब से आई है, कांग्रेस को जब से बीजेपी ने सत्ता से बाहर किया है, बीजेपी सरवाइव करने के लिए जनरल का वोट उसे मिल ही रहा है धर्म के नाम पर, लेकिन एससी एसटी ओबीसी का भी वोट उसे मिल रहा है क्योंकि वो राजनीतिक भागीदारी दे रही है, चाहे गवर्नर बनाना हो, राज्यसभा बनाना हो। कांग्रेस के समय राज्यसभा जनरल भेजे जाते थे, चाहे वो पद्मश्री हो, पद्म भूषण हो। तो नरेंद्र मोदी ने पॉलिटिकल फायदे के लिए डाइवर्स जरूर अपने आप को किया है, लेकिन मैं फिर कह रहा हूं, असली diversity media, judiciary, college university, bureaucracy, business, sports, cinema और प्राइवेट सेक्टर में लाना होगा। जो जैसे कांग्रेस था वैसे ही बीजेपी चल रही है। थोड़ा बहुत डाइवर्स दिखने की कोशिश कर रही है, लेकिन बहुत बदलाव नहीं हो रहा है। मैं इसीलिए कह रहा हूं कि जब तक, इसकी वजह यह है कि जब तक एससी एसटी ओबीसी के लोग ऐसे नेताओं को नहीं चुनेंगे जो आंदोलन से निकले हों, जिनको सामाजिक बदलाव और सामाजिक न्याय दोनों की समझ हो, जिन्होंने बहुजन आंदोलन में शामिल हुआ हो, तो नेता कम से कम ऐसा चुनिए जो सड़कों से निकला हो, जिसने आंदोलन किया हो, जो जगदेव बाबू को जानता हो, जो जननायक कर्पूरी ठाकुर को जानता हो, जो चौधरी चरण सिंह को जानता हो। जब तक आप सोशल मूवमेंट से निकले हुए नेताओं को नहीं चुनेंगे, सड़कों पर संघर्ष किए हुए नेताओं को नहीं चुनेंगे, आपका संवैधानिक अधिकार नहीं मिलेगा। फिर आपके सर पर ऐसे लोग थोप दिए जाएंगे जिनकी कोई अपनी राजनीतिक और सामाजिक विचारधारा नहीं है, वो सिर्फ एमएलए एमपी बनते हैं और उससे उनका भला हो सकता है, लेकिन उस समाज का भला नहीं हो सकता है। जब से सोशल मीडिया आया है, हम लोग ये बातचीत कर रहे हैं और धीरे धीरे 25 से 30 करोड़ एससी एसटी ओबीसी के लोग समझ रहे हैं। अब सोचिए, जाति जनगणना की बात है, अभी भारत सरकार कह रही है कि हम जनगणना कराएंगे, जनगणना के बाद परिसीमन भी होगा। एक बड़ी बेईमानी भी हो, अब तक होती रही है। कांग्रेस 60 साल में सब करता रहा है। कांग्रेस के समय में एससी एसटी ओबीसी के नेता फंसाए जाते थे, मोदी जी के समय में भी फंसाए जाते हैं, लेकिन कुछ जनरल भी अब जेल जा रहे हैं। परिसीमन होगा, जाति जनगणना की बात हो रही है, एससी एसटी की गिनती होती है, पेड़ पौधे नाले की गिनती होती है, धर्म की गिनती होती है, लेकिन ओबीसी की गिनती नहीं होती है, जबकि मजहब की भी गिनती होती है। इसलिए आप लोग आवाज़ उठाइए और अगर आपके एससी एसटी ओबीसी के नेता आवाज़ नहीं उठाएंगे तो ये काम नहीं होगा। परिसीमन में बड़े लेवल पे खेला हो सकता है, ऐसा ना हो कि जो एससी एसटी ओबीसी वाला बहुल क्षेत्र है उसको रिजर्व कर दिया जाए। ये एक बड़ी चालाकी हो सकती है कि जो ओबीसी बहुल क्षेत्र हो उसको रिजर्व कर दिया जाए और जो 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 जनरल बहुल सीट हो उसको जनरल में रखा जाए। तो ये बड़ा खेल हो सकता है। और ये जो जातिवाद मनुवाद है ना, वो सिस्टम में बैठा हुआ है, वो कहीं से भी लड़ा सकता है आपको। जैसे पहले ओबीसी का इन्होंने वर्गीकरण कर दिया, फिर ओबीसी में क्रीमी लेयर लगा दिया, अब एससी एसटी का वर्गीकरण करके आपस में लड़ा रहे हैं। तो परिसीमन में एक बड़ी बेईमानी हो सकती है, क्योंकि आप नहीं जानते हैं जातिवाद मनुवाद कितना महीन काम करता है। और हो सकता है कि परिसीमन में ओबीसी की जहां ज़्यादा संख्या है, क्योंकि ओबीसी को रिजर्वेशन है नहीं, ओबीसी जनरल पर चुनाव लड़ता है, और अब मजबूरी हो गई है तमाम दलों को कि जहां ओबीसी की संख्या ज़्यादा वहां ओबीसी की सीट देना है। वैसे तो पूरे देश में ओबीसी की संख्या 40 से 50 परसेंट है, तो सबसे ज़्यादा संख्या है। और इसी बीच सबसे एक और अच्छी बात हुई कि एससी एसटी ओबीसी अल्पसंख्यक किसानों की बड़ी यूनिटी भी बनने लगी है। तो ये एक बड़ा खेल हो सकता है कि जहां जहां ओबीसी बहुलता वाली सीट हो उसको एससी एसटी में रिजर्व कर दिया जाए और जहां जनरल के मतदाता ज़्यादा हों उनको जनरल रखा जाए, ताकि ओबीसी को फिर से राजनीति से बाहर करने की कोशिश हो। जबकि कायदे से लड़ाई तो ये होनी चाहिए कि एससी एसटी ओबीसी को, एससी एसटी को सिर्फ रिजर्व सीट ही क्यों मिले, उनको जनरल सीटों पर भी चुनाव लड़ाया जाना चाहिए, जो अब धीरे धीरे होने भी लगा है। और ओबीसी को तो 60 परसेंट सीट चाहिए, मिल जा जुला के संसद हो या विधानसभा या या फिर लोकल बॉडी, इस देश में जो 90 परसेंट आबादी है वो एससी एसटी ओबीसी किसान अल्पसंख्यकों की है और उनको 90 परसेंट तक भागीदारी मिलनी चाहिए। और तब जाकर आपको media, judiciary, college, university, bureaucracy, business, तमाम जगहों पर जब आपके लोग 90 परसेंट होंगे, जब पॉलिसी मेकिंग बॉडी में आप होंगे, तभी आपको भागीदारी मिल पाएगी और तभी ये देश और मजबूत होगा। तो कम से कम एक संतुष्टि की बात तो है कि जो बहुजन लीडरशिप वाली पार्टियां हैं, चाहे वो बीएसपी हो, चाहे समाजवादी पार्टी हो, चाहे आरजेडी हो, चाहे जेडीयू हो, चाहे डीएमके हो, चाहे जेएमएम हो, इन दलों को अब समझ में आने लगा है, बीजेपी के आने के बाद समझ में आने लगा है कि जैसे बीजेपी को लगता है कि हमें मुसलमान वोट नहीं करता है, वैसे इनको लगने लगा है कि हमें जनरल कैटेगरी का वोट नहीं मिलता है, इसलिए वो टिकट कम कर रहे हैं। लेकिन अभी भी इनकी समझ क्रिस्टल क्लियर नहीं है बीजेपी की तरह। बीजेपी को क्लियर लगता है कि मुस्लिम समाज के लोग हमें वोट नहीं देते हैं, इसलिए वो मुसलमानों को टिकट नहीं देते हैं, जनरल को झोली भर भर कर टिकट देते हैं, बाकी जो टिकट बचता है वो एससी एसटी और ओबीसी को देते हैं।
अगर S C S T O B C की लीडरशिप वाली पार्टियां, जैसे अखिलेश यादव ने अभी नौ में नौ S C S T O B C अल्पसंख्यक को दिया है, इनको भी अगर जिस दिन लग जाएगा कि जनरल कैटेगरी का वोट हमें नहीं मिलता है इसलिए हमें टिकट नहीं देना है, और धीरे धीरे जैसे जैसे S C S T O B C की समझ बढ़ रही है, ये चीज़ आपको दिखेगा। ये अभी होगा, अभी ये और बदलाव होगा। सोशल मीडिया है, अब इस देश में लगभग राज्यों में आपको एस सी एस, अभी भी एस सी का कोई मुख्यमंत्री नहीं है। ये बड़ा ज़रूरी काम हो सकता है कि महाराष्ट्र में बीजेपी ये काम भी कर दे, वो दिखाने के लिए बड़े पॉलिटिकल स्टंट फैसले करती है बीजेपी। कांग्रेस को भी ये करना चाहिए। एक एससी मुख्यमंत्री थे पंजाब के, कम छः महीने के लिए वो हार गए, तो महाराष्ट्र में कोई एससी मुख्यमंत्री मिल सकता है, चाहे कांग्रेस से हो चाहे फिर बीजेपी से हो, या ओबीसी मुख्यमंत्री मिल सकता है। ये भी बड़ा कदम है। झारखंड को आदिवासी सीएम के नाम पर चुनाव हो रहा है, तो झारखंड की बात करें तो फिलहाल तो जेएमएम बड़ी लीड लेती हुई दिख रही है, लेकिन अभी भी उसके पास वो समझ नहीं आई है जो अखिलेश यादव ने समझ दिखाई है। तेजस्वी यादव को ये बात अब लगभग क्रिस्टल क्लियर हो गया है कि हम S C S T O B C की लीडरशिप वाली पार्टियों के साथ जाएंगे। तो ये बड़ी खबर है जो सोशल मीडिया पर वायरल है। मैं फिर कह रहा हूं, अखिलेश यादव ने बड़ी लकीर खींची है और, और जनरल को उन्होंने एक भी टिकट नहीं दिया। और अगर आम जो उपचुनाव है उसमें अगर उनको सफलता मिलती है तो ये, ये जो पैटर्न है वो और आगे बढ़ेगा। मैं फिर कह रहा हूँ, इक्कीसवीं सदी बहुजनों की होगी, बाबा साहेब की होगी, संविधान की होगी, और वो तमाम लोग जो हाशिए पर रहे हैं राजनीतिक रूप से, सामाजिक रूप से, आर्थिक रूप से, सांस्कृतिक रूप से, धीरे धीरे उनकी वोट की ताकत जैसे जैसे वो स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी जाएंगे, जैसे जैसे उन सोशल मीडिया की वजह से उनकी सामाजिक राजनीतिक चेतना जगेगी, इस देश में 90 परसेंट लोगों को 90 परसेंट हिस्सेदारी देनी पड़ेगी हर जगह। अब ये नहीं चलेगा कि 10 लोग 90 रोटी खाएं और 90 लोग सिर्फ 10 पर गुजारा करें। कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, अब S C S T O B C के बगैर राजनीति मुमकिन नहीं है। आपकी क्या राय है, अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए और बताइए कि सबसे ज़्यादा दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसान, अल्पसंख्यक के हितैषी पार्टी कौन है। बस मैं आपसे इतना ही कहूँगा कि नेता ऐसा चुनिए जिसको सामाजिक बदलाव और सामाजिक न्याय दोनों का ज्ञान हो और जो सड़कों पर खाक छान के आया हो। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।